नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम करने वाले हैं Berger paints share का technical analysis. यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में इस प्राइस से लेके इस प्राइस तक हमें एक धमाकेदार तेज़ी देखने को मिली है और आज के दिन भी इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। तो हम यही देखेंगे कि क्या इस शेयर में यहाँ से और अच्छी तेज़ी आ सकती है या फिर कोई बड़ी गिरावट आने वाली है। इस शेयर को अभी हमें बाय करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए और अंत में हम देखेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर दो इम्पॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स है। जो सबसे पहला सपोर्ट लेवल है इस शेयर में वो है सेवन एटी थ्री रुपीज़ का लेवल। और ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर आप देखो दो बार इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया। अगर ये शेयर इस सपोर्ट को तोड़ देता है तो उसके बाद जो दूसरा सपोर्ट है वो है सेवन सेवेंटी वन रुपीज़ का लेवल। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर इस शेयर ने सपोर्ट लिया था, उसके बाद जैसे इस शेयर ने इस सपोर्ट को तोड़ा था उसके बाद इस शेयर में बड़ी गिरावट आई थी। फिर इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया, इधर रेजिस्टेंस फेस किया। तो दोस्तों अगर यहाँ पर वापस कोई गिरावट आती है तो ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट लेगा। आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर में इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल कौन सा है। तो दोस्तों अगर बात आती है इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का। तो इस शेयर में अभी जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है एट हंड्रेड एंड ट्वेल्व रुपीज़ का लेवल। और ये इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर आप देखो दोस्तों कि इस शेयर में इस प्राइस से लेके इस प्राइस तक एक शानदार तेज़ी देखने को मिली थी, पर जैसे इस शेयर का प्राइस इधर आया उसके बाद थोड़ी गिरावट, क्योंकि इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया था, फिर वापस इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया और उसके बाद इस शेयर में वापस गिरावट आ गई। और अभी भी अगर हम देखें तो दोस्तों यहाँ पर यह शेयर एकदम इस प्राइस के नज़दीक आ गया है। तो दोस्तों अगर ये शेयर इस जोन के ऊपर जाता है तो इस शेयर में यहाँ से और धमाकेदार तेज़ी आने की संभावना रहेगी, पर अगर ये शेयर इस जोन पर रेजिस्टेंस फेस करता है तो वापस इस शेयर में गिरावट आने की संभावना रहेगी। आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को लगा चुका हूँ। एम ए सी डी यहाँ पर बुलिश है और हमें बाइंग का सिग्नल दे रहा है और आर एस आई यहाँ पर ओवरबॉट जोन में चला गया है। तो यहाँ पर मुझे लगता है इस शेयर में थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है क्योंकि आर एस आई इस शेयर का ओवरबॉट जोन में चला गया है। आइए अब हम देख लेते हैं मैं इस शेयर में कब खरीदारी करूँगा और मेरे क्या टारगेट्स रहेंगे। तो इस शेयर में अगर बात आती है खरीदारी करने की, तो दोस्तों अगर ये शेयर कल के ट्रेडिंग सेशन में या कभी भी एट हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज़ का लेवल क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक करता है और उस लेवल के ऊपर में टिक जाता है तो मैं इस शेयर में खरीदारी करूंगा। और जो मेरा शॉर्ट टर्म टारगेट्स रहेंगे वो रहेंगे एट एटी रुपीज़ से लेके नाइन ट्वेंटी रुपीज़ तक के। और दोस्तों अगर आपको इस शेयर में स्टॉप लॉस लगाना है तो यहाँ पर आप सेवन एटी थ्री रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।